मैं हूं राजन प्रसाद, स्वागत है आपका technical sir ji YouTube channel में। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने पीडीएफ फाइल को व्हाट्सएप या Gmail या कहीं पर भी कैसे शेयर कीजिएगा एवं आपका पीडीएफ फाइल यदि आप कहीं अपलोड करना चाहते हैं क्रोम ब्राउज़र या किसी ब्राउज़र पे भी तो कैसे अपलोड कीजिएगा, ये सारी जानकारी मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ। क्योंकि देखिए ये बहुत लोगों को आता है अपलोड एवं शेयर करना, लेकिन बहुत लोग ऐसे हैं जिन्हें ये नहीं आता है, वो लोग कैफ़े में जाके करवाते हैं पैसा देके। तो आप इस चीज़ को सीख लीजिएगा तो आप इस चीज़ को खुद से करने सकिएगा। तो वीडियो को लास्ट देखिएगा, तभी आपको इससे रिलेटेड सारी जानकारी समझ में आएगी। इससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इसी तरह के वीडियो आप लोगों के लिए लाते रहता हूँ। तो मैं इस वीडियो को शुरू करता हूँ। तो मैं आ गया हूँ अपने मोबाइल के स्क्रीन पे। तो आपको अपना जो पीडीएफ को जहाँ पर भी कहीं पे भी अपलोड करना है या शेयर करना है, उसको सबसे पहले अपने फाइल में जाके उसको एक जगह आके रख लें। जैसे देखिए ये वाला मैं मुझे कहीं पे अपलोड या शेयर करना है तो मैं इसको एक फ़ोल्डर में लाके सेव कर लेता हूँ। जैसे इसका नाम रख दिया हूँ पीडीएफ अपलोड, ठीक है। फोल्डर बनाना है आपको, जो जो पीडीएफ अपलोड या शेयर करना है आप उसमें लाके पहले मूव करके रख लीजिएगा। उसके बाद या तो आप यहाँ से डायरेक्ट दो जगह पे कर पाएंगे, या तो अपने Gmail पे सेंड कर पाएंगे या अपने व्हाट्सएप पे शेयर कर पाइएगा। यहाँ से डायरेक्ट शेयर का ऑप्शन पे यहाँ से यदि क्लिक करते हैं व्हाट्सएप तो यहाँ से एवं Gmail. तो मैं देखिए यहाँ व्हाट्सएप पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ से मेरा व्हाट्सएप खुल जाएगा। तो मैं किसी को भी यहाँ से डायरेक्टली शेयर बहुत आसानी से कर सकता हूँ। तो देखिए ये यहाँ पे चला गया, ठीक है, इनको। तो इस तरह से आप अपना व्हाट्सएप में डायरेक्ट शेयर कर सकते हैं एवं आपको Gmail पे शेयर करना है तो ठीक फिर से उस पर क्लिक करके आपको सेंड वाले ऑप्शन पे आना है। ऑप्शन पे आने के बाद आपको Gmail पे सिलेक्ट करना है एवं आपको अपना Gmail यहाँ से चॉइस कर लेना। जैसे ये Gmail खुल रहा है, ठीक है, तो यहाँ से आपको Gmail जो जिस Gmail पे भेजना है आपको यहाँ पे उस Gmail लिख लेना होगा। यहाँ पे सब्जेक्ट लिख सकते हैं, यहाँ पे Gmail में जो भी आपको लिख के भेजना है वो लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसी तरह से आप अपना Gmail पे भी यहाँ से बहुत ही आसानी से सेंड कर सकते हैं। अब मैं आपको देखिए ये दो चीज़ तो हो गया, आप यहाँ से कहीं पे भी जहाँ पे शेयर करना चाहते हैं डायरेक्टली यहाँ से शेयर कर सकते हैं, बहुत सारे आपके पास ऑप्शन है। अब आप इस पीडीएफ फाइल को अपलोड कैसे कीजिएगा मैं आपको बताता हूँ। तो आपको अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। तो मैं यहाँ पे अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन करता हूँ। तो देखिए यहाँ पे एक मुझे पीडीएफ फाइल अपलोड करनी है, तो मैं यहाँ पे कैसे अपलोड करूँगा, इसके लिए आपको सिलेक्ट फाइल पे क्लिक करना है।
ठीक है, सिलेक्ट फाइल पे क्लिक करने के बाद आपको फाइल पे क्लिक करना है। फाइल पे क्लिक करने के बाद या तो यहाँ से आप डायरेक्ट सर्च करके निकाल सकते हैं या तो आप यहाँ से अपना फाइल मैनेजर को डायरेक्टली ओपन कर लीजिए। तो मैं एसडी कार्ड में वो फोल्डर बनाया था तो एसडी कार्ड को ओपन कर लेता हूँ। एसडी कार्ड ओपन करने के बाद देखिए ऊपर में ही आ रहा पीडीएफ अपलोड करके, ठीक है। तो यहाँ से आप जो भी पीडीएफ का अपलोड करना चाहते हैं यहाँ से सिलेक्ट करके यहाँ से ओके कर दीजिएगा। तो ये देखिए ये डायरेक्टली यहाँ पे पीडीएफ अपलोड होना शुरू हो गया है। तो आप इस तरह से अपना डॉक्यूमेंट्स कहीं पे भी मतलब पीडीएफ फाइल को कहीं पे भी शेयर कर सकते हैं या अपलोड कर सकते हैं। तो I hope आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इसी तरह की वीडियो आप लोगों के लिए लाते रहता हूँ।